प्राचिनन नियाय का आधार विशेक मूक्स पार्थ्यक्रम में हम आप सभी का हार्दिक अभिनिंदन करते हैं गुण प्रकरन चल रहा है और उसके क्रम में यह 24 गुण हैं जिसे हम संसकार कहते हैं इसके पूर्व में हम धर्म अधर्म का निरूपन कर चुके हैं अभी संसकार का निरूपन हो रहा है संसकार में सबसे पहले उसके साधर्म का निरूपन करेंगे संसकार का साधर्म क्या है अताह सेस गुणाह सर्वे मता एकई के वृत्तया यह जो संसकार है यह एकई के वृत्तया एक एक द्रव्य में ही रहता है इस कारिका से यह सिद्ध होता है यह संसकार आत्मा नामक द्रव्य में यह संसकार रहता है संसकार के तीन भेद आएंगे बेग, भावना और स्थितिस्थापक जिसमें भावना नामक संसकार आत्मा में है बेग तथा स्थितिस्थापक यह मूर्त में रहने वाले है यह भावना नामक संसकार आत्मा नामक द्रव्य में समवाय सम्मंद से रहने वाला गुण विशेश है एकई किवर्त यह इसका तात्पर यह है कि एक-एक पदार्थ में यह होता है प्रक्रते पूर्वोक्त वत केवलम आत्म बृत्ति गुणा संसकार आत्मा में रहने वाला यह गुण है संसकार के तीन भेद बतलाए गए हैं पहला है वेग, दूसरा भावना और तीसरा भेद है स्थेतिस थापक कारिका में भी इसी तरह का वर्णन है संसकार, भेदो, बेगो थ, स्थेतिस थापक भावने इस कारिका के माध्यम से इसके त्रैवेद्य का निरूपन होता है अर्थात बेग, स्थेतिस थापक और भावना यह तीन संसकार के भेद हैं बेग का निरूपन करते हैं बेग दो परकार का होता हैं, करमजबेग और बेगजबेग किसी क्रिया से बेग की जो उत्पत्ति होती है ऐसे बेग को हम करमजबेग कहते हैं और बेग से जिस बेग की उत्पत्ति हो उसे हम बेगज बेग कहते हैं मूर्त मात्रे तु बेग हस्यात कर्म जो बेग जह क्वचित यह कारिकावली की पंक्ति है वह जो बेग है वह कहां रहता है मूर्त संग्यक जो पाँच द्रव्य हैं उसमें यह बेग रहता है निमित विशेशा पेक्षात कर्मनों जायेते किसी निमित विशेश को पाकर के क्रिया होती है और क्रिया से बेग की उत्पत्ति हो जाती है कहीं वह कारण गुण पूर्वक भी उत्पन होता है अर्थात बेग का कारण बेग ही होता है कर्मज और बेगज इसके दो उदाहरन हैं मन में रहने वाले जो गुण है वह है संख्या, परिमान, प्रथक्त, संजोग, विभाग और यही बेग नामक संसकार यह गुण मन में समवाई संबंध से विद्यमान होते हैं आपको हम पुन स्मर्ण दिला दें एक स्लोक ऐसा है वह स्लोक बतलाता है कि काउन, कितने गुण किस-किस द्रब्य में है वह स्लोक है वायोर नवैका दशतेजसो गुणाह, जलक्षिति प्राण भरताम चतुर्दश, दिक्कालयो पंच, सडेव चांबरे, महेश्वरेष्टव, मनसस्त थैवच यह आपता यह आठ मन में रहने वाले गुण होते हैं स्थिति स्थापक संसकार जो है, उसके संबंध में कहा गया है स्थिति स्थापक संसकार हा, शितव केचित चतुर्शवपी, अतींद्रियेशव विग्ये यहा, कचित स्पंदेपि कारणम यह जो स्थिति स्थापक संसकार है, वह अप्रथवी में है, किसी का कहना है, यह प्रथव्यादी चतोस्टे में है यह स्थिति स्थापक संसकार अतींद्रिये है, करतात किसी भी इंद्रिये से हम स्थिति स्थापक संसकार का प्रत्यक्ष नहीं कर पाते हैं स्थितिस्थापकस्तु स्पर्सवद्रव्येश वर्तमानह धनावयव सन्निवेश विशिष्टे कालांतरावस्थाईशु स्वास्त्रयम अन्यथाकृतम यथावत्स्थापयति स्थितिस्थापक संसकार का एक सभाव होता है यह गुन जिसमें होगा उसे जोका देने से मोर देने से और पुना उसे छोड़ दिया जाए वह अपने पूर वावस्था में प्राप्त हो जाता है हम लौकिक द्रिष्टान्त को देखें तो बास का जो ब्रिक्ष होता है उसे जुका करके पुना छोड़ दिया जाए तो वह पुना अपने स्थान में खड़ा हो जाता है ऐसे स्थावर, जंगम, विकारेशू, धनों, शाखा, स्रिंग, दंत, अस्थिसू, त्रवस्त्रादिशू, भोग्नसंबर्तिदेशू, स्थितिस्थापक स्यकारियम, सनल्यक्षते इन स्थानों पर आप स्थितिस्थापक संसकार को देख सकते हैं, यह नित्य और अनित्य, गुरुत्य की तरह ही इसका उदाहरन समझना चाहिए एक संसकार है भावना नामक संसकार, वह भावना नामक संसकार आत्मवर्ति है, भावना अख्यस्तो संसकारो जीववर्ति ही अतींद्रिया यह जीववर्ति है, आत्मवर्ति है और यह अतींद्रिया है अर्थात पांच जो इंद्रियां हैं वहरी इंद्रियां उनसे भावना नामक संस्कार का ग्राण नहीं हो पाता है यह केवल मनोग्रा ही है इस तरह से हम बेग भावना और स्थितिस्थापक नामक संसकार की चर्चा यहां किये हैं यह संसकार पूर्व पूर्व संसकार से उत्तर उत्तर में संक्रमन भी होता है और पूर्व पूर्व संसकार से उत्तर उत्तर संसकार में द्रधता भी आती है इस तरह से संसकार के विशे में अन्य भी चर्चाएं हैं जिसे इस वीडियो के माध्यम से और इटेक्स्ट के माध्यम से आप इसे और भी अध्येन कर सकते हैं संसकार के दो कारी है संसकार उसका कारण है एक है समर्ण और दूसरा है प्रतिफिग्या संसकार समर्ण में और प्रतिफिग्या में कारण होता है कारी कावली में कहा भी है समर्णे प्रतिफिग्यायाम मप्यसव हे तुरुच्यते समर्न है अहम घटम समरामी यह घट का समर्न है और सोयम घटा इत्याकारक परतिविग्या है इन समर्न और परतिविग्या में यह संसकार कारण होता है जैसा कि आप कारिका को देख भी सकते हैं आप इस चर्चा में सामिल हुए बहुत बहुत आमोद और आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद